अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। जी तो आप मेरे कैप्शन से और थंबनेल से तो समझ ही गए होंगे आज की वीडियो किस बारे में है। जी हाँ, आज की वीडियो में हम आपको बनाना सिखाएंगे आम और मिर्ची का अचार। आम का सीज़न हो और आम का अचार ना हो, ये तो पॉसिबल ही नहीं है ना। चलें फिर चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले हमने यहाँ केरियाँ काट ली थी और उसके बाद हम केरियों को अच्छे तरीके से वॉश कर रहे हैं। आप देख सकते हैं केरियों को बिल्कुल अच्छे तरीके से वॉश कर लें ताकि उसमें कोई गंद कचरा ना रहे। उसके बाद आप इसको किसी बास्केट में या किसी ऐसी चीज़ में डाल के रख दें जिससे इसका पानी बिल्कुल सूख के निकल जाए। उसके बाद बिल्कुल ऐसी कड़कड़ाती हुई धूप में हम उसको केरियों को रख देंगे ताकि वो और अच्छे तरीके से बिल्कुल खुश्क हो जाएं, पानी बिल्कुल निकल जाए और केरियों में बिल्कुल बिल्कुल ड्राइनेस आ जाए। जब केरियाँ अच्छे तरीके से ड्राई हो जाएंगी, उसमें से पानी बिल्कुल निकल जाएगा, तो हम उसको किसी और बर्तन में शिफ्ट कर लेंगे। दूसरे बर्तन में शिफ्ट करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच नमक, या फिर जितना आप यूज़ करते हैं आप अपने हिसाब से भी नमक इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और एक और बात, नमक इसमें पैकेट वाला यूज़ नहीं करना, नॉर्मल लोकल नमक यूज़ करना, ये अचार की एक ख़ास टिप है। और उसके बाद जाएगी इसमें हल्दी। हल्दी भी हम एक से डेढ़ चम्मच इसमें डालेंगे या दो चम्मच भी आप कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है, अचार में हल्दी अच्छी लगती है। नमक और हल्दी दोनों चीज़ें अब हम केरियों में डाल के इन केरियों को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे कि नमक और हल्दी दोनों चीज़ें अच्छे तरीके से केरी में एब्जॉर्ब हो जाए। जब नमक और हल्दी अच्छे तरीके से केरियों में मिक्स हो जाएगी तो अगेन हम इन केरियों को उठा के एक दूसरे कंटेनर में डालेंगे और उसके बाद अगेन हम इस कंटेनर को, मतलब कि इस केरियों को हम पूरा एक दिन और एक रात किसी चीज़ से ढक के धूप में रखेंगे। ठीक है, अच्छे तरीके से आप मेरी वीडियो को फॉलो करें स्टेप बाय स्टेप। अगर ये सारे स्टेप्स आप फॉलो करेंगे तो आपका अचार बिल्कुल परफेक्ट और बिल्कुल यम्मी और डिलीशियस बनेगा। तो आप गौर से देखते जाएं मैं क्या क्या कैसे कैसे बताती जा रही हूँ, आपको सेम इसी तरीके से करना है। अच्छे तरीके से केरियों में मिक्स करके हल्दी और नमक हमें इसको पूरा एक दिन के लिए अगेन धूप में रखना है। ये देख सकते हैं आप, ये ढक के मैंने धूप में रख दिया। इसको हम एक दिन और एक रात के लिए छोड़ देंगे इसी तरीके से। ये आ गया है नेक्स्ट डे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं केरियों ने जो एब्जॉर्ब करना था नमक और हल्दी वो एब्जॉर्ब कर लिया है और बकाया जो है केरियों में से पानी निकल गया है। ये एक्स्ट्रा पानी को हम निकाल देंगे, ज़ाया कर देंगे, इसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद ये नेक्स्ट स्टेप ये है कि हम इन केरियों को निकालेंगे और धूप में अच्छे तरीके से फैला लेंगे। आप किसी भी चारपाई पे, टेबल पे, फर्श पे, जहाँ आपकी धूप आती हो वहाँ आप एक साफ़ सुथरा सा कपड़ा रखें और उस पर केरियों को फैला दें। आप देख सकते हैं इस तरीके से आप केरियों को अच्छे तरीके से फैला दें कि अगेन हमें इनको धूप लगानी है, इनको ड्राई करना है।
अब आ जाते हैं हमारे अचार के नेक्स्ट इंग्रेडिएंट पे, जो है हरी मिर्च। हरी मिर्चों को मैंने अच्छे तरीके से धो के सुखा लिया है, सेम उसी तरीके से जिस तरीके से हमने केरियों को किया था। अब हम करेंगे ये कि केरियों को तो हमने हाफ हाफ काटा था, लेकिन हरी मिर्चों को हम हाफ हाफ नहीं काटेंगे, इसको हम बीच में से सिर्फ कट लगाएंगे। ये आप देख सकते हैं, इस तरीके से हरी मिर्चों को हमें सिर्फ कट लगाना है, अलग अलग भी नहीं करना, सिर्फ बीच में से सेंटर में से कट लगाना है इस तरीके से। ये आप देखें, ये सारी मिर्चों को हमने इस तरीके से कट लगा दिया है जैसे कि हमने आपको दिखाया। अब सेम वही प्रोसेस जो हमने केरियों के साथ किया था, मतलब कि नमक और मिर्च लगा के मिक्स करना है, लेकिन मिर्चों को हमें धूप में नहीं रखना। केरियों को हमने धूप में रख दिया था पूरे एक दिन एक रात के लिए। मिर्चों को भी हम ढक के ही रखेंगे, लेकिन धूप में नहीं रखना। आप किसी भी छाँव वाली जगह से मिर्चों को रख सकते हैं, लेकिन प्रोसेस सेम वही होगा, नमक और हल्दी लगा के मिक्स करके एक दिन के लिए छोड़ देना है। ये आ गया है हमारा नेक्स्ट डे और ये आप करीब से देख सकते हैं केरियाँ बिल्कुल ड्राई हो चुकी हैं, क्योंकि ये कल जो हमने धूप पे रखी थी वो अभी तक वहीं धूप पे रखी हुई हैं, इसीलिए ये अच्छे तरीके से ड्राई हो गई हैं और मसाला सारा इसमें एब्जॉर्ब हो चुका है। अब आते हैं हम अचार के मसाले की तरफ। अचार का जो आप बना बनाया मसाला मिलता है वो भी ले सकते हैं, अगर आप घर में अलग अलग चीज़ें डालें तो। ये जो प्लेट में आपको नज़र आ रहा है ये है सौंफ, मेथी दाना और कलौंजी। तीनों चीज़ों को हम हम बराबर लेंगे, दो दो चम्मच, मतलब कि तीनों चीज़ें दो दो चम्मच। इस तरीके से आप अपने अचार के वज़न के हिसाब से मसाला ले सकते हैं। ये तीनों चीज़ें मैंने मिक्स करके रख दी हैं। उसके बाद जाएगा इसमें नमक। ये आप बड़ा वाला चम्मच, खाने वाला चम्मच या टेबल स्पून जिसे हम कहते हैं, दो चम्मच हम डालेंगे इसमें नमक। नमक के बाद इसमें जाएगा दो चम्मच हल्दी और डेढ़ चम्मच लाल मिर्च। लाल मिर्च हम इसमें ज़्यादा नहीं डाल रहे क्योंकि हम इसमें ऑलरेडी हरी मिर्चें भी डाल रहे हैं, लेकिन हल्दी का इस्तेमाल अचार में बहुत ज़्यादा होता है। अब हमने इसमें डाल दिया नमक, लाल मिर्च और ये सारा अचार का मसाला, हल्दी। अब हम इस सारे मसाले को करेंगे मिक्स। उसके बाद हम एक बड़ा सा कंटेनर लेंगे, इतना बड़ा कोई बर्तन या कंटेनर आप ले लें जिसमें ये सारा मसाला अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। इसमें हम सबसे पहले डालेंगे केरियाँ, उसके बाद हम डालेंगे हरी मिर्चें और उसके बाद हम इसमें सारा अपना अचार वाला मसाला डाल के इस सारे मसाले को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। ये देख सकते हैं अचार का मसाला हमारा हो गया अच्छे तरीके से मिक्स। अब हम कोई भी प्लास्टिक की बास्केट या अचार के जो मर्तबान मिलते हैं या जिस चीज़ में भी आप अचार डालना चाहते हैं वो ले लेंगे। उसको अच्छे तरीके से पहले कर लेंगे साफ़ और उसके बाद ये अचार का हमारा सारा मसाला जो हमने अभी मिक्स करके रखा है वो सारा हम उस बास्केट में, उस मर्तबान में या जिस चीज़ में आप अचार डाल रहे हैं उसमें हम कर लेंगे शिफ्ट। इस तरीके से आप सारा मसाला डाल दें इसमें।
अब जाएगा इसमें दो किलो सरसों का तेल। दो किलो केरियाँ हैं, एक किलो हरी मिर्चें हैं, तो इसमें हम डाल रहे हैं दो किलो सरसों का तेल। तेल को हमने बिल्कुल भी पकाया नहीं है। काफ़ी लोग कहते हैं पहले तेल को पकाओ, उसको फिर ठंडा करो, फिर उसके बाद अचार में डालो। लेकिन जो हम ये रेसिपी आपको सिखा रहे हैं, ये रेसिपी, ये तेल बिल्कुल कच्चा है, हमने इसको ना गर्म किया है ना पकाया है। जैसे शॉप से आया था एज़ इट इज़ वैसा ही है बिल्कुल। सिर्फ इस ये किया था कि हमने इसको छान लिया था। छान के कच्चा तेल ही हमें अचार में डालना है। ये आप देख सकते हैं इसमें हमने तेल डाल दिया है और इसको हम कर रहे हैं अच्छे तरीके से मिक्स, ताकि ये तेल हो जाए मिक्स सारे मसाले में। जब तेल हमारा हो जाएगा मिक्स, उसके बाद हम इस बास्केट के ऊपर लगा लेंगे कोई अच्छा सा साफ सा कपड़ा। हमें इस पे ढक्कन नहीं लगाना है, हमें इस पे कपड़ा लगा के इसको कवर कर देना है ताकि इसमें कोई कचरा या मिट्टी वगैरह भी ना जाए, लेकिन इसमें एयर पास होती रहे। ढक्कन हम लगाएंगे तो ढक्कन से इसमें एयर पास नहीं होगी, हमें इसमें एयर पास करवानी है, इसलिए हम इसके ऊपर लगाएंगे कपड़ा। और तकरीबन चार से पाँच दिन तक हम इसको ऐसे कपड़े से ही कवर करके रखेंगे। उसके बाद हम, हम इसको ढक्कन लगा सकते हैं। कपड़ा लगाने के बाद आप इसको रख दें धूप में, जहाँ भी आपकी धूप आती हो वहाँ आप इसको रख दें। और धूप में रखने के बाद ये नहीं है कि आप इस अचार को भूल जाएं, आप रेगुलर इस अचार का कपड़ा हटाएंगे, इसमें चम्मच चलाएंगे और दोबारा ढक के रख देंगे। सेम इसी तरीके से आप चार पाँच दिन कपड़ा लगाएं, चार पाँच दिन के बाद आप इसको ढक्कन लगा के धूप में रख सकते हैं। एक से डेढ़ हफ्ते के अंदर आराम से आपका ये अचार बन के तैयार हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं, देखने में ही कितना यमी लग रहा है ये अचार। ये अचार हमारा बनके तैयार हो चुका है। इसको ऑलमोस्ट डेढ़ से दो हफ्ते हो गए हैं और अब ये अचार बिल्कुल पक चुका है, बिल्कुल खाने के लिए रेडी है।
मैं आपको ज़रूर।
रिकमेंड करूंगी आप एक दफ़ा ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। ये मेरी मदर की रेसिपी है, मेरी मदर हमेशा इसी रेसिपी से अचार बनाती हैं और मस्ट आई मस्ट से कि ये अचार बहुत मज़े का बनता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।